Assalamu alaikum students, I am your teacher from Bluebells School System. Hope you are all fine. Now open your maths book page number 131. जैसे कि आप सबको पता है, हम वेकेशन से पहले ये वाला चैप्टर नंबर फोर जो है ये हम स्टार्ट कर चुके थे और इसको हमने कंप्लीट कर लिया था। Now we will revision, we will start revision. Page number 131, question number four, complete this table. आप सबने ये किया होगा पहले, और लेकिन इसको हम रिवीजन जो है रिवीजन में हम दोबारा करेंगे ताकि आप सबके जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर हो जाएं। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास, complete this table long form short forms. अब फर्स्ट में हमारे पास दिया हुआ rupees ninety five and forty five paisas. अब इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे। अब आपको पता है जब हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं तो हम बीच में पॉइंट लगा देते हैं, यानी कि पैसा जब लिखते हैं, पैसा लिखने से पहले हम जो है टू नंबर डिजिट्स, यानी कि आपको पता है टू डिजिट्स छोड़ के तो हम जो है पॉइंट लगाते हैं। तो जब हम लॉन्ग फॉर्म में हमने इस तरह लिखा तो शॉर्ट फॉर्म में हम कैसे लिखेंगे, rupees ninety five point forty five. इसी तरह लॉन्ग फॉर्म में, अब शॉर्ट फॉर्म इसकी उन्होंने दी हुई है rupees one zero eight point twenty. तो अब इसको हमने लॉन्ग फॉर्म में लिखना है और लॉन्ग फॉर्म में हमने रुपीज़ क्या लिखेंगे, वन ज़ीरो एट एंड फिर हम एंड लिख के पॉइंट के बाद पैसा है तो पैसा हम लिखेंगे ट्वेंटी और उसके आगे पी डाल देंगे, तो ये हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी पैसा। ठीक है, इसके बाद फर्दर इसी तरह ये सॉल्व होंगे सेम एज it is. उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव है, कंप्लीट the table, और ये इसको भी हमने रिवीजन में दोबारा करेंगे। अब हमारे पास एक पार्ट है, हमारे पास यहाँ पे ट्वेंटी का नोट है और उसके साथ यहाँ पे उन्होंने वन रुपी का कॉइन दिया हुआ है और ट्वेंटी फाइव पैसास का कॉइन दिया हुआ है। तो हम जो पैसास है उसको आपको पता है हम अलग लिखते हैं और रुपीस को हम अलग लिखते हैं। तो यहाँ हमारे पास रुपीस कितने हैं, ट्वेंटी वन, यानी कि ट्वेंटी का नोट और वन कॉइन है। तो इसको जब हम ऐड करेंगे ट्वेंटी वन हो जाएगा। तो हम जब इसको इधर वर्ड्स में राइट करेंगे तो हम लिखेंगे ट्वेंटी वन रुपीज़ एंड उसके बाद हमारे पास कितने पैसा हैं, ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव पैसे यहाँ पे हम लिख देंगे। और इसको जब हम नंबर में राइट करेंगे तो किस तरह लिखेंगे, ट्वेंटी वन, और पैसा को हम हमेशा पॉइंट के बाद लिखते हैं तो पॉइंट डाल के हम ट्वेंटी फाइव लिख देंगे। एज it is ऐसे बी पार्ट है, बी पार्ट में हमारे पास यहाँ पे टेन का नोट दिया हुआ है और साथ हमारे पास फिफ्टी पैसे हैं। ठीक है, यानी और फिफ्टी पैसे हैं। तो हम कैसे इसको राइट करेंगे वर्ड में, टेन रुपीज़ और एंड फिफ्टी फिफ्टी पैसा। ठीक है, फिफ्टी पैसे। ठीक है, और यहाँ पे नंबर में हम राइट करेंगे रुपीज़ टेन और पैसा लिखने से पहले हम जो है वो पॉइंट लिख देंगे टेन पॉइंट फाइव ज़ीरो और ये हमारे पास आ जाएगा। एज it is ऐसे इसका सी डी और ई पार्ट सॉल्व होगा। फर्दर आगे देखिए हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कन्वर्ट these into पैसे ओनली। ठीक है, यानी कि इसको अब हमने पैसा में हमने कन्वर्ट करना है। यहाँ पे इन्होंने इन इसको इस इस फॉर्म में लिखा हुआ है। अब हमने इसको पैसे में कन्वर्ट करना है। अब देखें यहाँ पे rupees sixty two point ten, ठीक है। अब हमने क्या करना है, जब हम पैसे में लिखेंगे तो हम इसके जो पॉइंट है वो ख़त्म कर देंगे, ठीक है। पॉइंट ख़त्म कर देंगे यानी कि मिड में जो ये पॉइंट आ रहा है टू डिजिट्स के दरमियान, तो हम वो पॉइंट ख़त्म कर दे के लिखेंगे six two one zero. As it is इसका बी पार्ट है one twenty three point four five, तो पॉइंट को जब हम ख़त्म करेंगे तो यहाँ लिख देंगे वन ट्वेंटी थ्री फोर्टी, यानी कि twelve one thousand one lakh two thousand three hundred forty five, ठीक है। ये पैसा हम यहाँ पे लिख देंगे। एज it is ऐसे इसका क्वेश्चन नंबर सेवन है, ठीक है। इसका ए और बी मैंने करवा दिया, बाकी further same as it is solve होंगे। इसके बाद हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन है, convert these into rupees and पैसा। अब इसको हमने रुपी और पैसे में कन्वर्ट करना है। अब आप रुपी में और पैसे में कन्वर्ट करेंगे तो आपको पता है रुपी हम पहले लिखते हैं और पैसा हम पॉइंट डाल के, यानी कि हम अपनी तरफ से राइट साइड से हम जब टू डिजिट्स काउंट करेंगे, टू डिजिट्स काउंट करके हमने पॉइंट लगा देना, यानी कि सेवन ट्वेंटी फाइव है तो मैं यहाँ से काउंट राइट साइड से अपनी टू डिजिट्स काउंट करूँगी और उसके बाद पॉइंट लगा दूँगी और फिर इस तरह हम जो है रुपये को और पैसे को में कन्वर्ट कर देंगे। Okay, hope you all are understand. Any question we will discuss in Zoom session. Allah Hafiz students.